यहां पर हर तरह के खजूरें जो अरब कंट्रीस से इरान से आए और यहां पर अंजीर जैतुन का तेल हर तरह के सीहत के लिए बहुत जरूरी एटम्स खाने के लिए यहां पर मौजूद है यह दुकान खंजर गली दरगा के बिलकुल बाजू में शालिमार होटल के बिलकुल पीछे हरमें डेट्स एंड नेट्स सीहत के लिए यहां पर आना न भूलिए मैं चमील अहमद यह प्राइम नूस एंडिया और संच टाइम अ क्राइम नूस है आईए देखते हैं इसकोन सी खबर भारत देश में करद्श कर रही है इसद भारत देश में दिल्ली में जो एक जमेत अलुमा हिंद की तरफ से एक जलसे का इनकाद किया गया जिसमें आज दुनी आज हिंदुस्तान में जो चर्चा चली है कि पुरुच कोन है किसका पुरुच कोन है कौन पहले हिंदुस्तान आया कौन पहले दुनिया में आया लेकिन मौलाना अर्शद मदनी ने ये थाबित करके दिखाया कि हम सब के पुरुच एक ही है जिनका नाम आदम अलिएसलाम है जिन्हों ने हिंदुस्तान की सरजमीन पर कदम रखा और यहां से ही नसले शुरू हो गई जिसे नभीों के रसूलों के और मुसल्मानों के हिंदुों के इसाईों के यहुदियों के सब के पुरुच आदम अलिएसलाम है और उन्होंने बताते हुए कहा कि इस तरह की कोई बहस वभाइसे में नपड़े क्योंके हिंदुस्तान एक जमूरी मुलक है यह मुलक की तरकी के लिए हमे काम करना चाहिए बलकि यह सोच लेते हैं अपने आपको बहस पर मुबतिला करके जो एक सियासी बहस है जो सियासी पार्टिया इस बहस को लेकर नफरत की आग पहलाने की कोशिश जो करते हैं उससे दूर रहकर हम साबित करना चाहिए हम देश के सब मिल कर रहेंगे और देश के लिए काम करेंगे और इस मज़फर कई सौमियों ने भी यहां पर शिरकत की और सौमियों ने भी मौलाना के बयान की तारीफ की और सब मिल कर काम करने के लिए इन सामियों ने भी अपने ख्याल का इजहार किया आईए देखते हैं तेहते हैं उसको उतारा है हम उसी के पूर वही हमारे पूर वज़ है सब के पूर वज़ है नबियों के पूर वज़ है रसूलों के पूर वज़ है हिंदों के पूर वज़ है मुसल्मानों के पूर वज़ है इसाईयों के यहुद सारी दुनिया के पूर हमारा याखीदा है कि अल्लाह यानि ओम एक है उसका कोई शरीच रही है हम चौदा सुछ साल से इस मुल्क के अंदर रह रहे हैं हमें कभी छेड़ा नहीं गया हमारे मदब को ने तुमने छेड़ा है तो हम तुम्हें तुम्हारे आबावजदाद की तारिष बचाते हैं तु मारा सबसे पहला दादा पर दादा युकर दादा सकर दादा वो मनु था मनु एक अल्लाह की एक आम की अबादत चन्देवाला था मेरे भाई मैंने ये बात इसलिए कही है कि तुम अपने इस मुल्क के ओपर फखर करो जिस तरह आखरी नभी अरब में पैदा कि हर मुस्लम को समझना चाहिए कि सबसे पहला नभी अल्लाह ने ओम ने इस दुनिया के अंदर इसी भारत की घर की के अंदर पैदा कि रहा है सारी नसरे यहीं से चलिये अपने इस मुल्क से महबबत रखो इस मुल्क का इहतराम करो शरीयत अलग अलग है लेकिन दीन यानि आखीदा एक और वो आखीदा इस दुनिया के अंदर इसी भारत की धर्ती से चला है लोग रास्ते से भटक गए वो दूसरों की वाबत तरने लगे हम नहीं भटक भटक गए थे यह उपर वाले का करम है उसने फिर हमें वहीं पहुंचा दिया जहां हमारे जद्द्यम्जद मन थे जिसक महम्मद तल्लाव आपने एसनिये ला इलाह इल्लाव महम्मद अल्रसूल और यह हमाना आकिदा है हम इसके उपर ताहिं मैं अपनी बात को खटम करता हूं मैं फिर तपरस्ती का मुखालिव हो और मैं समझता हूं कि इस मुल्ब और इस धंती पर रहने वाला सही दिमाग परस्ती के साथ मुलक में ना अमान रह सकता है और ना इस मुलक के इंदर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए लाइक और शेयर करना न भूले